Begusarai जिले में ताइवानी अमरूद की बागवानी शुरू हो गई है और इसके जरिए किसान प्रयोग के तौर पर लगाए और जिसके बाद प्रयोग भी सफल हो गया है। कल तक ये ताइवानी अमरूद जो बेगूसराय के बाज़ार में या बिहार के अन्य बाज़ारों में मिलते थे, वो अमरूद पश्चिम बंगाल में उत्पादित किए जाते थे और वहाँ से यहाँ पे पहुँचाए जाते थे, लेकिन पहली बार बेगूसराय में इस अमरूद का उत्पादन हुआ।
बाज़ार में बड़ा बड़ा अमरूद जो रेहड़ी पर ठेला वाले जो बेचते हैं, वो पता लगा कि वो ताइवानी अमरूद बेचते हैं और काफ़ी स्वादिष्ट होता है, काफ़ी मीठा होता है, अंदर का गुद्दा उसका थोड़ा गुलाबी होता है, तो ये ताइवानी अमरूद कहलाता है।
पौधा कहाँ से मिलेगा?
पौधा एक्चुअली पौधा का तो मैक्सिमम जो है वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में इसकी खेती व्यापक पैमाने पर होती है। वहाँ पर कलम तैयार होता है और ऑल ओवर कंट्री में कहिए इसका डिस्ट्रीब्यूशन वहाँ से जाता है और भी जगह से होता है।
बेगूसराय में पहली बार इस अमरूद को लगाया गया है, कैसा रहा बेगूसराय की मिट्टी में यह अमरूद हो सकता है?
मैं एकम्बा में इस अमरूद के करीब बारह पौधे को लगाया साल भर पहले। फर्स्ट जब पहला पौधा छः महीना का था तो उसमें एक एक में आधा किलो का पाँच सात फल हुआ।
इस अमरूद का बाजार मूल्य की अगर बात की जाए तो इस अमरूद का बाजार मूल्य सौ रुपये प्रति केजी होती है और एक पौधा से यूं कहें तो चार हज़ार तक की आमदनी किसानों का मानना है कि बेगूसराय में इसके बागवानी से हो जाएगा। पहली बार
पहला पौधा जब छः महीना का था तो प्रत्येक पौधा में पाँच सात अमरूद, एक अमरूद चार सौ से पाँच सौ ग्राम तक का रहा। आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, करीब तीन चार किलो।
एक साल में एक पौधा से कितना अमरूद का उत्पादन?
इसके बाद अभी जैसे जाड़े बरसात का सीज़न है, बरसात में भी ये अमरूद कहीं बेटर है। एक एक पौधे में एक सौ, डेढ़ सौ, दो सौ फल, जो कि एक साल का पौधा है, उसमें लदा हुआ है।
इस ताइवानी अमरूद के एक पौधे की कीमत कितनी होती है?
पौधे की जहाँ तक कीमत का सवाल है तो स्थानीय बाज़ार में डेढ़ सौ से दो सौ रुपये प्रति पौधा ये मिल जाता है।
अमरूद कैसे केजी ये बाजार में मिलता
बाज़ार में एक सौ रुपये, कम से कम सौ रुपये किलो अमरूद ये बिकता है।
है? एक पौधे से अगर बात की जाए तो पहले साल पहले साल ही कम अमरूद का उत्पादन होता तो कितने हजार का अमरूद हो जाता है?
हाँ, तो पहला साल का यदि उत्पादन का करें बात तो एक पौधे से कम से कम बीस किलो एक साल में फल आ जाएगा।
और जैसे एक एकड़ में कोई किसान इसकी बागवानी अब करेंगे बेगूसराय में, उन्हें कितना का कमाई हो जाएगा?
एक एकड़ में करीब चार सौ चौवालीस पौधे लगेगा और और ये दूसरा साल से आठ से दस लाख रुपया आमदनी प्रति वर्ष इनको मिलना शुरू हो जाएगा।
तो आपने देखा कि जो बेगूसराय में है ताइवानी अमरूद की भी बागवानी हो सकती है और इसके क्षेत्र में अब किस अन्य किसानों की भी रुचि देखने को मिल रही है। बेगूसराय से Local eighteen के लिए नीरज कुमार।